हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग CLASS IX MATHEMATICS का सेकंड चैप्टर कर रहे हैं, polynomials, ALGEBRAIC IDENTITIES कर रहे हैं। आज एक नई आइडेंटिटी, ओके, बोर्ड पे आते हैं। क्वेश्चन पे ध्यान नहीं दें, आइडेंटिटी पे ध्यान दें जो मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। तो हमारी आइडेंटिटी यहाँ पर आज वाली ये है, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c equals to a plus b plus c, ठीक है, then bracket a square plus b square plus c square minus a b, इधर लिख रहा हूं, minus b c minus c a, right. तो आज का फॉर्मूला हमारा ये वाला है, ओके फाइन। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, अगर ये हमें मिलता है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, राइट, जो तीनों का क्यूब हो रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, इनका sum first plus second plus third, फिर ब्रैकेट क्लोज, फर्स्ट का स्क्वायर, फिर सेकंड का स्क्वायर, फिर थर्ड का स्क्वायर, फिर minus first into second minus second into third minus third into first, ठीक है। सॉरी, यहां पर एक सी लिखना रह गया, ए बी सी है ना, तीन है यहां पर ए बी सी, ओके। तो ये हमारा फॉर्मूला है, right, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. Please c जरूर लगाइएगा, मैं लिखना भूल गया था, राइट। इसको हम कैसे लिखेंगे, a plus b plus c, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. आज हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे, ठीक है, राइट। कैसे यूज करेंगे अभी देखते हैं। सबसे पहले पॉज करके ये फॉर्मूला लिख लें, फिर हम क्वेश्चन करते हैं, राइट। चलिए, इसको कर दिया हम लोगों ने रब और करते हैं अब क्वेश्चन। क्वेश्चन ऊपर लिखा हुआ है फाइंड द प्रोडक्ट, मल्टीप्लाई करना है इसको, एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, राइट। एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन नहीं करना है, करोगे तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, हमें फॉर्मूला यूज करना है और देख के पता लग ही रहा है कि हमें क्या यूज करना है। ठीक है, फाइन। तो फॉर्मूला यूज करें, तो फॉर्मूला यूज करने के लिए फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कुछ दिखना चाहिए। ओके, चलिए, तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या दिखना चाहिए, दोबारा फॉर्मूला यहां पे लिखता हूं मैं, थोड़ा छोटा करके लिखता हूं। ठीक है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equals to A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C. अब सबसे पहले तो ये जज कर लो, इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए जो यहां पर लिखा हुआ है वो इसका एल एच एस या आर एच एस दोनों में से किसी एक की तरह होना चाहिए, या तो इसकी तरह होना चाहिए या इसकी तरह। तो हमें साफ लग रहा है कि होगा तो इसी की तरह हो सकता है, राइट, इसकी तरह तो नहीं है क्योंकि यहां तो बहुत कम टर्म्स है, यहां पे बहुत ज्यादा है। तो चेक करते हैं क्या ये वाला एक्सप्रेशन इसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं क्या हम लोग। तो इस साइड के अकॉर्डिंग करना है। तो ये साइड कैसी है, first plus second plus third का सम, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड इनका सम, फिर फर्स्ट का स्क्वायर, सेकंड का स्क्वायर, थर्ड का square, minus first into second minus second into third minus third into first. ठीक है, चलो इस साइड के अकॉर्डिंग देखते हैं ये बन पाता है क्या। अगर बन जाएगा तो हमारा काम भी बन जाएगा। तो हमारे लिए फर्स्ट नंबर एक्स है, सेकंड नंबर वाई है और third number two Z, right, big bracket. अब इसको मत देखना जो यहां पर लिखा हुआ है, इसको नहीं देखना है, बस आप देखो कि इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग सेट कर दो। करें जैसे ए बी सी, तो हमारे लिए हो गया फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो इधर क्या लिखा हुआ है नेक्स्ट, उसमें फर्स्ट का स्क्वायर, सेकंड का स्क्वायर, थर्ड का स्क्वायर, हम भी कर देते हैं, राइट। फर्स्ट का स्क्वायर, सेकंड का स्क्वायर, थर्ड का स्क्वायर, टू जेड का स्क्वायर। फिर क्या लिखा हुआ है, minus first into second minus first into second, x into Y, फिर minus second into third, second into third, y into two Z, minus third into first, two Z into X, ठीक है, तो ये हमने ऊपर देख के नहीं लिखा, हमने तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लिख दिया। अब चेक करना है हमें, समझ गए भाई। यहाँ पर वो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन नंबर आ रहा था, तो अगर तीन नंबर ऐसे हैं तो हमने देखा ये ऐसा लिखा हुआ है, तो हमने भी इसको देख के ऐसा लिख दिया बस। अब चेक करना है क्या इससे इसकी सारी टर्म्स आ रही हैं, चेक करें, चलो चेक करते हैं। X square y square two z का whole square four z square minus x y minus two y z minus two z x. देखो अपने आप आ गया। अगर ये नहीं आता तो हम फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते थे। समझ रहे हैं ना मैंने क्या किया? तो मैंने क्या किया, मैं चाह रहा था कि जो क्वेश्चन दे रखा है वो इसकी तरह हो जाए ताकि हम ये फॉर्मूला यूज कर सकें। तो उसके लिए मैंने देखा इसकी तरह करने के लिए यहाँ पर तीन नंबर का सम हो रहा है, फिर फर्स्ट का स्क्वायर, सेकंड का स्क्वायर, थर्ड का स्क्वायर, फिर minus first into second, minus second into third, minus third into first. ठीक है, तो मैंने भी क्या किया, ये तीन नंबर मिल गए थे, इसको देख के ये लिख दिया, फिर चेक करा कि इससे ये आ रहा है क्या, आ रहा है तो बिल्कुल सही है। तो एक चेक तो हमारा ये वाला हो ही गया। ठीक है, तो that means अब आप देखो ये एग्जैक्टली जो यहां पर है वो बिल्कुल इसकी तरह सेट हो गया। तो that means इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या बोलता है कि अगर ऐसा आपको मिल जाता है तो आप क्या लिख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर जो भी नंबर दे रखा है, फर्स्ट का क्यूब, सेकंड का क्यूब, थर्ड का cube minus three A B C. तो हम भी वो यूज कर लेते हैं, फर्स्ट का क्यूब, राइट, सेकंड का क्यूब, थर्ड का cube minus three into first into second into third, मतलब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। ठीक है, राइट, जब इसको ऐसा लिख सकते हैं तो इसको ऐसा लिख सकते हैं। ठीक है, ओके, अब इस फॉर्मूले को रब कर देते हैं, जगह नहीं है। अब इसको सॉल्व कर लो। ठीक है, सॉल्व कर लें तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स क्यूब वाई क्यूब, ठीक है, two into two four, four into two eight, eight आएगा यहाँ पर, eight z cube minus three into two six, six x y z. तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा। ये हमने फॉर्मूले से निकाला, आप एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन करोगे तो भी यही आएगा। ठीक है, राइट, तो इस तरह से हमने फॉर्मूला यूज किया। इतना क्लियर है? तो इसको पॉज करके लिख लें आप, ठीक है, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
चलिए भाई, अब मैं इसको रब कर देता हूँ, ठीक है। अब आप क्या करोगे, ये हो गया टाइप वन, ठीक है, आज की क्लास का टाइप वन हो गया। अब आप वीडियो पॉज कर लो, पॉज करके वर्कशीट से क्वेश्चन नंबर वन करो, उसके बाद फिर वीडियो को आगे देखना, ठीक है, वरना प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी। ओके, चलिए भाई, अब मैं शीट से यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूँ। देखो, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं। यहाँ पर हमें दे रखा है यहाँ पर next question, if A plus B plus C equals to six, ऐसा दे रखा है क्वेश्चन में। फिर दे रखा है and A B plus B C plus C A equals to eleven, ये इलेवन दे रखा है, ठीक है, फाइन। फिर हमसे बोल रहे हैं find the value of A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है, ये हमारे सामने क्वेश्चन है। अब इसकी वैल्यू निकालनी है तो ये तो फॉर्मूला ही है, ठीक है, राइट। तो अपन देखें इसकी वैल्यू निकालने के लिए क्या-क्या गिवन है और क्या-क्या निकालना पड़ेगा। चलो देखते हैं। आप देखो A cube plus B cube, यहाँ से लिखता हूँ, है ना, फॉर्मूला थोड़ा लंबा है, फिर दो स्टेप्स में लिखना पड़ता है, यहाँ से लिख देता हूँ। ये फॉर्मूला है हमारा A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equals to A plus B plus C, फिर A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ये हमारा फॉर्मूला है। हमें वैल्यू इसकी निकालनी है। अगर हमें इसकी वैल्यू निकालनी है तो इस साइड की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो हमें क्या A plus B plus C दे रखा है? यस, ये रहा, इसकी वैल्यू मिल गई। और हमें क्या दे रखा है? A B B C C A, minus sign को कॉमन ले लेंगे तो ये सब प्लस में चेंज हो जाएँगे, तो इसकी वैल्यू भी हम यहां से निकाल लेंगे, समझ रहे हैं ना। माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये प्लस में चेंज हो जाएगा, तो हम ये काम भी कर सकते हैं। ओके, अब बचा ये, ये हमें नहीं दे रखा है, A square plus B square plus C square. अब ये कहां से लाए, उसके लिए जाइए फ्लैशबैक में, जो हमने प्रीवियस फॉर्मूले पढ़े हैं।
राइट, फाइन। तो इससे पहले हमने फॉर्मूला पढ़ा A cube plus B cube, A cube minus B cube, उसमें तो कहीं नहीं आता ये। उससे पहले जाएं A plus B whole cube, उससे पहले जाएंगे तो स्क्वायर वाले फॉर्मूलेज हैं, राइट। सोचिएगा, पॉज करके सोचें आराम से, मेरे को तो बताना है, ठीक है। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था स्क्वायर वाला, कौन सा स्क्वायर वाला फॉर्मूला था? ये वाला, A plus B plus C whole square. तो फॉर्मूला था A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. ये फॉर्मूला हमारे काम आएगा। कैसे आप देखो, ये रहा, इसमें आ रहा है यही टर्म, ठीक है, राइट, बात में आ रही है। तो आप देखो, ये निकालने के लिए ये पता होना चाहिए, ये पता है बिल्कुल, ये रहा, ठीक है। इसकी वैल्यू पता है, ये रही, टू कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी इस फॉर्मूले से। मतलब इस फॉर्मूले को यूज कर कर हम इसकी वैल्यू निकालेंगे, इस वैल्यू को इधर सब्स्टिट्यूट कर देंगे, इधर रखते ही, ठीक है, ये हमें पता है, ये हमें पता है, यहां से ये डाल दिया तो फिर क्या होगा, ये निकल जाएगा। ऐसा हमने प्लान किया। क्या प्लानिंग समझ में आई? ठीक है, राइट, फाइन। तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, ओके फाइन। अब मैं रब कर रहा हूं और जैसा आपको समझाया है मैंने वैसा करता हूं, ठीक है। तो भाई ये प्लानिंग है हमारे दिमाग में कि हम इस तरह से करेंगे, ठीक है। देखते हैं हमारी प्लानिंग सक्सेस होती है या नहीं होती है, या क्या कॉम्प्लिकेशन आती है। तो that means हम शुरू कर रहे हैं यहाँ पर इस फॉर्मूले से, A plus B plus C whole square equals to A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है, right. A plus B plus C, इसकी वैल्यू है सिक्स, ये दे रखा, सिक्स रख दिया। ये हमें पता नहीं है, A square plus B square plus C square plus two, इन सबके पास टू है तो टू कॉमन ले लिया तो क्या आ जाएगा, A B plus B C plus C A. समझ गए ना, सबके पास टू था जो हमने कॉमन ले लिया, ओके। तो ये आ जाएगा यहां पर thirty six A square plus B square plus C square two into eleven, ये इलेवन दे रखा है इसकी वैल्यू, तो टू इंटू इलेवन ट्वेंटी टू, इधर आकर माइनस हो जाएगा, तो A square plus B square plus C square thirty six minus twenty two, two into eleven twenty two, ये इधर आकर माइनस हो गया, राइट। तो कितना आ जाएगा, three minus two one, six minus two four. तो इस तरह से इसकी वैल्यू आ गई A square plus B square plus C square equals to fourteen.
ठीक है, पॉज करके लिख लें, मैं रब करता हूं। चलिए भाई, तो ये 14 आ गया, हमारा काम कंप्लीट हुआ काफ़ी हद तक। ओके, अब हम लोग ये वाला फॉर्मूला लिखते हैं जिसकी हमें वैल्यू निकालनी है। A cube plus B cube plus C cube minus three A B equals to A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ये हमारा फॉर्मूला है जो हमें याद है, जो हमने प्रैक्टिस किया। अब इसमें से क्या-क्या गिवन है देखो, इसकी वैल्यू तो निकालनी है हमें, ठीक है, राइट। ओके, चलिए इसी पेन को यूज करते हैं। A plus B plus C हमें दे रखा है six into A square plus B square plus C square, इसकी वैल्यू हमने निकाली थी अभी, क्या आई थी, 14 माइनस, ये तो हो गया 14 माइनस, बाहर कॉमन ले लिया तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे, A B plus B C plus C A, ठीक है। ब्रैकेट खोलूंगा तो फिर माइनस हो जाएंगे। ओके, तो मैंने कॉमन ले लिया। चलिए भाई आगे चलते हैं। सिक्स इंटू फोर्टीन माइनस, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, ये रही इलेवन, राइट। तो सिक्स इंटू फोर्टीन माइनस इलेवन तो कितना आ जाएगा, थ्री। तो सिक्स इंटू थ्री कितना हो गया, नीचे जगह नहीं, साइड में लिख देता हूँ एटीन, थ्री इंटू सिक्स एटीन। इस तरह से इसी की वैल्यू निकालनी थी, इसकी वैल्यू क्या आ गई, एटीन। तो हमने क्या निकाला यहाँ पर, अननोन वैल्यू, राइट। अब वीडियो पॉज करें और वर्कशीट से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे, ठीक है। आगे मत देखना, पहले क्वेश्चन नंबर टू करना, फिर आगे करेंगे, ठीक है। चलिए भाई अब आगे चलते हैं। अब करते हैं थर्ड टाइप का क्वेश्चन। फॉर्मूला मैं लिखे रहने देता हूं। थर्ड टाइप का क्वेश्चन करने से पहले हम यहां पर एक नया फॉर्मूला जनरेट करेंगे। फॉर्मूला जनरेट करेंगे मतलब फॉर्मूला मतलब एक कंडीशन के साथ। कैसी कंडीशन बताता हूं। जैसे मैं बोल रहा हूं ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, आपको याद है हमने दो तरह के क्वेश्चन कर लिए हैं, राइट। यहां तक की कहानी पूरी हो चुकी है। अब ये क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है और मैं ये कह रहा हूं कि अगर कंडीशन है ना, अगर मतलब कंडीशन आ गया, राइट। अगर ऐसा हो जाए कि a plus B plus C zero हो जाए तो क्या होगा, राइट। If condition क्या है यहां पर, if a plus B plus C becomes zero, अगर ऐसा हो जाए, कैसा हो जाए कि इस फॉर्मूले में a plus B plus C zero हो जाए तो क्या होगा, देख लेते हैं तो क्या होगा। A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. I am sorry, इसको आप प्लीज करेक्ट करिएगा, लास्ट वाले में मैंने फिर सी नहीं लिखा, जल्दी में इधर चला गया है ना, प्लीज करेक्ट कर लेना आप इसको, ठीक है, राइट, फाइन। तो अब आप देखो, right, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, तो A plus C, A plus B plus C zero हो जाए तो zero into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C. समझ गए आप मेरी बात? ये फॉर्मूला दे रखा है, क्या फॉर्मूला दे रखा है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. आप सी जरूर लिख लेना, ठीक है, लास्ट टाइप वाले क्वेश्चन में भी प्लीज सी कर लीजिएगा, मैं सी लिखना भूल गया था, है ना, राइट, तो प्लीज जरूर लिखिएगा, ओके। तो आप देखिएगा ये फॉर्मूला आपके पास है, A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. अगर ऐसा हो कि ये वाली टर्म जीरो हो जाए, मतलब ये वाला एक्सप्रेशन जीरो हो जाए, तो क्या होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होके पूरा जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equals to zero. कैसे, जीरो के साथ कोई सा भी एक्सप्रेशन मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, जीरो। अगर ये जीरो हो गया तो इसको उधर ले जाओ, ठीक है, उसको उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, A cube plus B cube plus C cube, इसको उधर ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, तो इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, थ्री ए बी सी, राइट। मैंने बोला कि अगर ये जीरो हो जाए, ये जीरो हो जाए तो ये पूरी टर्म ही जीरो हो जाएगी मल्टीप्लाई होके, तो उस केस में हमें एक नया फॉर्मूला मिल गया, A cube plus B cube plus C cube equals to three A B C. तो हमारे सामने एक नया फॉर्मूला आ गया, ठीक है। आप इसको लिखो, फिर और डिस्कस करते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा।
तो दैट मीन्स हमारे पास क्या फॉर्मूला आया, मैं दोबारा बोर्ड पे लिखता हूं, राइट, कि हमारा फॉर्मूला हमें ये दे रखा था a cube plus b cube plus c cube minus three a b c equals to a plus b plus c, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c. ये फॉर्मूला आपको दे रखा है। तो अगर आपके पास इस फॉर्मूले से हमने नया फॉर्मूला बनाया, क्या बनाया कि अगर ऐसा हो जाए, कैसा हो जाए, a plus b plus c equals to zero हो जाए, तो हमारे पास क्या फॉर्मूला आएगा, a cube plus b cube plus c cube equals to three a b c. ठीक है, तो ये हमने फॉर्मूला बनाया, इससे, इससे बनाया हमने, ऐसा मैंने अभी आपको बताया। ठीक है, तो इस फॉर्मूले से हमने एक नया फॉर्मूला बनाया, पर विथ कंडीशन बनाया। क्या कंडीशन बनाया, राइट, कि अगर आपको इस फॉर्मूले को यूज करना है तो इसको तो मिटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं रही हमें। अब आप इस फॉर्मूले को देख लो। ठीक है, तो हमें क्या बताते हैं कि अगर आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, ध्यान से सुन रहे हैं ना, Conditional Formula हो गया एक तरीके से, कंडीशन है। क्या कंडीशन है? इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए सबसे पहले आप चेक करोगे। क्या चेक करोगे? जिस तीन नंबर का यहां पर क्यूब दे रखा है उनका सम क्या आना चाहिए, जीरो। मतलब उनको प्लस करने पे क्या आना चाहिए, जीरो। अगर प्लस करने पे जीरो आ रहा है तो ही ये फॉर्मूला यूज करोगे, अदरवाइज नहीं करोगे। दोबारा बोलता हूं, राइट, इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए कंडीशन है। ये फॉर्मूला तभी यूज करोगे, कब यूज करोगे, जब तीन नंबर का जो क्यूब दे रखा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इन तीनों का सम क्या आना चाहिए, जीरो। अगर सम जीरो आ रहा है तो फॉर्मूला यूज कर सकते हो, सम जीरो नहीं आ रहा है तो फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते हो। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन करते हैं, उससे थोड़ी और बात क्लियर हो जाएगी। ओके ओके, यहां पर दे रखा है, ये क्वेश्चन भी शीट का ही है। इवैल्यूएट, यस, इवैल्यूएट हमें दे रखा है यहां पर थर्टी का क्यूब प्लस ट्वेंटी का क्यूब माइनस फिफ्टी का क्यूब, ठीक है, राइट। ये हमें क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। एक बार और चेक कर लेते हैं। थर्टी का क्यूब, ट्वेंटी का क्यूब माइनस फिफ्टी का क्यूब, राइट। और हमें बोला है इवैल्यूएट करो, इसकी वैल्यू निकालो बाय यूजिंग आइडेंटिटी। हम आइडेंटिटी यूज करके वैल्यू निकालेंगे, वैसे भी निकाल सकते हैं, ठीक है, राइट। बट फिलहाल आपको किससे निकालना है, आइडेंटिटी से ही निकालना है, मतलब फॉर्मूला यूज करना है। तो तीन नंबर का क्यूब हो, ऐसा कौन सा फॉर्मूला है जो हमने अभी पढ़ा just, A cube plus B cube plus C cube equals to three A B C. इस फॉर्मूले को यूज करेंगे तो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। पर इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है? जो तीन नंबर का क्यूब हो रहा है उनका सम जीरो आना चाहिए, right. A plus B plus C equals to zero, ठीक है। मतलब इस फॉर्मूले को पहुंचने के, इस फॉर्मूले तक पहुंचने के लिए इस कंडीशन को पूरा करना जरूरी है। अगर ये कंडीशन पूरी होगी तो फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। चेक करें, चलो चेक करते हैं यहां से। तो हमें लग रहा है तीन क्यूब हैं तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, पर इधर सबके बीच में प्लस का साइन है, कोई बात नहीं, इधर भी कर देते हैं। Thirty cube, twenty cube minus fifty cube, ऐसा क्वेश्चन दे रखा है। इसको हमने ऐसा लिख दिया, thirty cube plus twenty cube plus minus fifty का क्यूब, ऐसा लिख दें क्योंकि माइनस का नंबर है, ऊपर पावर ऑड है, सॉल्व करोगे तो माइनस ही आ जाएगा बाहर, तो प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस। तो अब हमने बिल्कुल इसको इसकी तरह बना दिया। देखो तीन नंबर का क्यूब, फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब प्लस थर्ड का क्यूब, फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब प्लस थर्ड का क्यूब। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, बट सबसे पहले चेक करो कि कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। चेक करें, चलो सबसे पहले चेक करते हैं। चेक, इन तीनों का सम जीरो आ रहा है क्या, चेक करें। Thirty plus twenty plus minus fifty, check कर रहे हैं कि जो तीन नंबर का क्यूब हो रहा है वो नंबर जो है उनका सम जीरो आ रहा है क्या, चेक करते हैं। ओके, थर्टी प्लस ट्वेंटी कितना हो जाएगा, फिफ्टी, प्लस और माइनस माइनस, तो फिफ्टी माइनस फिफ्टी क्या आ गया, जीरो। कंडीशन सेटिस्फाइड।
राइट, फाइन। तो दैट मीन्स हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। समझ गए ना आप मेरी बात? मतलब इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो तीन नंबर का क्यूब दे रखा है उनका सम क्या आना चाहिए, जीरो। यही बोल रहा है वो। तो जीरो आ गया, मतलब इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए हम एलिजिबल हो गए। ओके, चलिए तो हम लिख देते हैं यहां पर, here a plus b plus c equals to 0, so we can use identity a cube plus b cube plus c cube equals to 3abc। तो ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। चलिए, हमारे पास ए बी सी नहीं है, हमारे पास ए की जगह कितना है, 30 का क्यूब, बी की जगह हमारे पास क्या है, 20, 20 का क्यूब, और सी की जगह क्या है हमारे पास, माइनस फिफ्टी, माइनस फिफ्टी का क्यूब। मतलब अगर ए बी सी होते तो उसको ऐसे लिख देते, three into A into B into C, मतलब तीनों का प्रोडक्ट। तो यहाँ पर थ्री इंटू हम सीधा क्या लिख देंगे, thirty into twenty into minus fifty, three A B C. ठीक है, तो कितना हो जाएगा हमारे पास, three into three nine, nine into two eighteen, eighteen hundred into minus fifty. ठीक है, राइट। तो यहाँ पर जगह है, राइट, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, five into eight forty, zero four carry nine, तो माइनस नाइन्टी थाउजेंड, माइनस का साइन है ना, माइनस नाइन्टी थाउजेंड। तो सीधा हमने इसको सॉल्व कर लिया, राइट। स्टेप्स लिख रहे हैं तो बड़ा लग रहा है, वरना आप देख लो हम फॉर्मूला यूज करके क्विकली ये काम कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर तीन नंबर का क्यूब है तो three into first into second into third, तो three into first into second into third. Okay, तो ये हमने थर्ड टाइप का क्वेश्चन किया। ठीक है, राइट। तो अब आप इसको सीख गए होंगे, वर्कशीट में इससे रिलेटेड क्वेश्चन दे रखे हैं तो आप उस क्वेश्चन को वहाँ पर करेंगे। ठीक है, फाइन, ओके। सेकंड वाले फॉर्मूले में लिखते वक्त एक मिस्टेक हो गई थी, मैंने वहाँ पर सी नहीं लिखा था, तो प्लीज़ आप उसको कंसिडर करिएगा, फॉर्मूले में सी आप लगा लीजिएगा। ठीक है, तो आज की क्लास हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। करने का पैटर्न वही है। ठीक है, फाइन। जैसा मैंने बताया, फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन वर्कशीट में से question number one, second type का क्वेश्चन वर्कशीट में से question number two, third type board पर है, फिर वर्कशीट थ्री। रोक रोक के करना है, एक साथ नहीं करना है। ओके, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।